Hello my beautiful soul family, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी बहुत अच्छे हैं, खुश हैं एंड सबसे इम्पोर्टेंट पॉजिटिव हैं। गाइस, आज मैं बताने जा रही हूँ कि ullu ke pankh se vashikaran करने से क्या होता है एंड कितना जल्दी आपको रिज़ल्ट मिलता है, क्या-क्या फ़ायदे हैं इसके एंड कैसे आप कर सकते हो। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, बहुत इम्पोर्टेंट वीडियो होने वाली है। I hope कि आपको इससे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा एंड समझने को मिलेगा। और सही गाइडेंस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारी प्यारी सी प्योर सोल फैमिली का हिस्सा बन सकते हैं। तो ullu ke pankh se vashikaran, मैंने भी बहुत सारी वीडियो देखी हैं ऐसी ऐसी। प्लीज़ जो लोग भी इस वीडियो पर वशीकरण के उद्देश्य से आए हैं, प्लीज़ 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 आपसे हार्मली रिक्वेस्ट है कि ऐसा कुछ नहीं होता है। जी हाँ, जो भी मैं कह रही हूँ उसको ध्यान से सुनिएगा, कोई वशीकरण नहीं होता है। अगर आप करते हो तो उसका उल्टा इफ़ेक्ट आप पे आता है। बहुत सारे तांत्रिक ये बोलते हैं कि आप वशीकरण कर सकते हो ullu ke pankh से, उल्लू का जो पंजा होता है उससे वशीकरण कर सकते हैं, उल्लू का नाखून, उल्लू का ये, उल्लू का वो, ये सारी चीज़ें फेक हैं। प्लीज़ इस पे ट्रस्ट मत कीजिए, क्योंकि आप ऐसा करते हैं तो आपको इसका साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकता है। आप अगर किसी को दुख पहुंचा के और चाहेंगे कि आपकी झोली में ईश्वर खुशियाँ डाल दे, तो ये बिल्कुल नहीं हो सकता है। इसलिए आप कहीं भी देखिए कि उल्लू को मारा जा रहा है वशीकरण के नाम पे, तो प्लीज़ उनको बचाइए, उनकी हेल्प कीजिए एंड ऐसे ऐसे लोगों पे कार्रवाई कीजिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे फेक तांत्रिक हैं जो उल्लू को पकड़ते हैं, उनका बलि चढ़ाते हैं एंड बलि चढ़ाने के बाद भी उनसे बहुत सारे फ़ायदे लेते हैं, पैसे कमाते हैं, जैसे उनका पंख बेचना, उनके नाखून, उनका पंजा। एंड वो लोग बोलते हैं कि उल्लू का हर एक अंग बहुत कीमती है, लक्ष्मी माँ का वास है। तो ये सारी बातें सही है कि आउल बहुत ज़्यादा पॉजिटिव बर्ड्स है, मतलब इसका हर एक अंग बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है, इसका आना बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होता है। लेकिन कहीं भी ये नहीं लिखा है कि इन सारी चीज़ों को पाने के लिए आप उल्लू के जान के दुश्मन बन जाओ, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। बट अगर कहीं आपको उल्लू का फेदर मिल जाता है गिरा हुआ तो आप छोड़ना मत, क्योंकि बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होता है। एंड घर में उल्लू का पंख हो तो ये सही बात है कि आपके घर में सकारात्मक ऊर्जाएं प्रवेश करती हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं डिटेल में बताऊंगी कि अगर उल्लू का पंख कहीं मिल जाता है गिरा हुआ तो उससे आपको कौन-कौन से फ़ायदे मिलेंगे एंड क्या-क्या आप उसका कर सकते हो। तो ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर कर दीजिएगा। लॉ ऑफ अट्रैक्शन से आप कुछ भी जानना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जाके मेंशन कर दीजिएगा, मैं ज़रूर से उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए God bless you and thanks for watching.